Hello friend, welcome to study news. आज हम इस वीडियो में मांडू उत्सव 2021 के बारे में जानेंगे। मांडू विश्व पर्यटन के नक्शे पर अपनी अलग पहचान स्थापित करता जा रहा है। इसी पहचान को बनाए रखने के लिए खोजने में खो जाओ थीम पर 13 से 15 फरवरी तक मांडू उत्सव होने वाला है। इस दौरान कोविड 19 की गाइडलाइन का विशेष रूप से पालन किया जाएगा। मांडू उत्सव का मुख्य उद्देश्य यहाँ के प्राचीन इतिहास से दुनिया को रूबरू कराना और समृद्ध पर्यटन स्थल का महत्व व पहचान सामने लाना है। तो इससे जुड़ी और भी रोचक तथ्यों के बारे में जानेंगे। So let us start. Mandu, जिसे Mandavgarh भी कहते हैं, ये Dhar जिले के मांडव क्षेत्र में स्थित एक प्राचीन शहर है। यह भारत के पश्चिमी Madhya Pradesh के Malwa क्षेत्र में स्थित है, जहाँ पे ये उत्सव मनाया जाता है। ये विंध्याचल की पहाड़ियों पर लगभग 2000 फीट की ऊंचाई पर स्थित है। मांडू को पहले Shadiabad के नाम से भी जाना जाता था, जिसका अर्थ है खुशियों का नगर। मांडू पहाड़ों व चट्टानों का इलाका है, जहाँ पर ऐतिहासिक महत्व की कई पुरानी इमारतें हैं। Malwa के Rajput Parmar शासक भी बाहरी आक्रमणों से अपनी रक्षा के लिए मांडू को एक महफूज स्थान मानते थे। मांडू Madhya Pradesh का एक ऐसा पर्यटन स्थल है जो Rani Rupmati और बादशाह Baz Bahadur के अमर प्रेम कहानी का साक्षी है। यहाँ के खंडहर व इमारतें हमें इतिहास के उस झरोखों के दर्शन कराते हैं जिसमें हम मांडू के शासकों की विशाल समृद्ध विरासत व शान शौकत से रूबरू होते हैं। कहने को तो लोग मांडू को खंडहरों का गांव भी कहते हैं, परंतु इन खंडहरों के पत्थर भी बोलते हैं और सुनते हैं। हमें इतिहास की अमर गाथा, हरियाली की खूबसूरत चादर ओढ़े मांडू विदेशी पर्यटनों के लिए विशेष तौर पर एक सुंदर पर्यटन स्थल रहा है। यहाँ के शानदार व विशाल दरवाजे मांडू प्रवेश के साथ ही इस तरह हमारा स्वागत करते हैं, मानो जैसे हम किसी समृद्ध शासक के नगर में प्रवेश कर रहे हों। अब जानते हैं मांडू नगर में स्थित खूबसूरत महलों के बारे में। Rani Rupmati का महल। Rani Rupmati के महल को देखे बगैर मांडू दर्शन अधूरा सा है। 365 मीटर ऊंची खड़ी चट्टानों पर स्थित इस महल का निर्माण Baz Bahadur ने Rani Rupmati के लिए करवाया था। इसी के साथ ही सैनिकों के लिए मांडू की सुरक्षा व्यवस्था पर नजर रखने के लिए भी एक बेहतर स्थान बनवाया था।
हिंडोला महल। हिंडोला महल मांडू के खूबसूरत महलों में से एक है। इसका अर्थ होता है झूला। इस महल की दीवारें झुकी हुई हैं, जिस कारण ये हवा में झूलता हुआ प्रतीत होता है, इसलिए इसे हिंडोला महल के नाम से जाना जाता है। इस महल का निर्माण गयासुद्दीन खिलजी ने चौदह सौ उनहत्तर से 1500 ईस्वी के मध्य सभा भवन के रूप में बनवाया था। ये महल अत्यधिक सुंदर है। इस महल के पश्चिम में कई छोटे बड़े सुंदर महल हैं। इसके समीप ही चंपा बावड़ी भी स्थित है। जहाज महल। जहाज महल का निर्माण गयासुद्दीन खिलजी ने करवाया था। ये महल जहाज की आकृति जैसा लगता है और इसके पास ही दो कृत्रिम तालाब हैं, जिसका नाम कपूर तालाब और मंजू तालाब है। 120 मीटर लंबे इस खूबसूरत महल को दूर से देखने पर ऐसा लगता है मानो तालाब के बीच में कोई सुंदर जहाज तैर रहा हो। ये महल विशेष तौर पर महिलाओं के लिए बनवाया गया था। जामा मस्जिद, जिसे जामी मस्जिद भी कहते हैं, ये मस्जिद भी इस महल का मुख्य आकर्षण का केंद्र है। इस विशाल मस्जिद का निर्माण कार्य होशंग शाह के शासनकाल में आरंभ हुआ था और महमूद प्रथम के शासनकाल में यह मस्जिद बनकर तैयार हो गया था। इस मस्जिद की गिनती मांडू के नायाब व शानदार इमारतों में की जाती है। इस मस्जिद के बारे में ये भी कहा जाता है कि ये डेमास्क यानी सीरिया देश की राजधानी की एक प्रसिद्ध मस्जिद का प्रतिरूप है। असरफी महल। जामा मस्जिद के सामने ही असरफी महल है। असरफी का अर्थ होता है सोने के सिक्के। इस महल का निर्माण होशंग शाह खिलजी के उत्तराधिकारी मोहम्मद खिलजी ने इस्लामिक भाषा के विद्यालय के लिए करवाया था। यहाँ विद्यार्थियों के रहने के लिए भी कई कमरों का निर्माण भी किया गया था। होशंग शाह की कब्र, जो कि भारत में मार्बल से बनाई हुई ऐसी कब्र है जिसमें आपको अफगानी शिल्पकला का बेहतर नमूना देखने को मिलता है। इस कब्र में गुंबज, बरामदे और मार्बल की जालियाँ बनी हुई हैं, जो अत्यधिक खूबसूरत हैं। बाज बहादुर का महल, जिसका निर्माण सोलहवीं शताब्दी में किया गया था। इस महल में विशाल आंगन व हॉल बने हुए हैं। यहाँ से हमें मांडू का सुंदर नज़ारा देखने को मिलता है। इसी के साथ ही मांडू को Mandavgarh जैन तीर्थ के नाम से भी जाना जाता है। यहाँ भगवान सुपार्श्वनाथ की पद्मासन मुद्रा में विराजित श्वेत वर्णित सुंदर प्राचीन प्रतिमा है। इस प्रतिमा की स्थापना सन 1472 में की गई थी। Mandavgarh में कई अन्य पुराने ऐतिहासिक महत्व के जैन मंदिर भी है, जिसके कारण यह जैन धर्मावलंबियों के लिए एक तीर्थ स्थान है।
यहाँ पर बारह प्रवेश द्वार हैं, जो काफ़ी बड़े बड़े हैं, जो 45 किलोमीटर के दायरे में स्थित हैं। इन दरवाज़ों में दिल्ली दरवाज़ा प्रमुख है। यह मांडू का प्रवेश द्वार है, जिसका निर्माण 1405 से 1407 के मध्य हुआ था। और भी मुख्य दरवाजे हैं, जिसका नाम आलमगीर दरवाज़ा, रामपोल दरवाज़ा, जहांगीर दरवाज़ा, तारापुर दरवाज़ा आदि अनेक दरवाजे हैं। यहाँ पर इको पॉइंट पर सैलानियों की भीड़ लगी रहती है और लोहानी गुफाएँ और उनके सामने स्थित सनसेट पॉइंट भी सैलानियों को अपनी ओर आकर्षित करते हैं। Madhya Pradesh में पर्यटन द्वारा आयोजित किए जा रहे दो दिवसीय मांडू उत्सव में heritage walk, cycling tour, photo प्रतियोगिता, योग कार्यशालाएँ, संगीत प्रदर्शन और भी बहुत कुछ होगा। इस उत्सव का विश्व स्तर पर अपना ही एक अलग महत्व है, जिस कारण ये काफ़ी प्रसिद्ध उत्सवों में से एक है। तो ये था इस वीडियो का एंड। अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा हो तो please like, subscribe and comment.